प्रुदेश भर में लोगों का इस वक्त गर्मी से हाल बेहाल हैं। लगातार बढ़ते हुए तापमान और लू ने लोगों को मई में ही जून की गर्मी का हैसास कराना शुरू कर दिया। देश गर्मी से इंसानों के अलावा जानबर भी परिशान देखे जा रहे हैं। इसके चलते जैपूर जो में जानवरों के लिए विशेश व्यवस्थाय की कई। जानवरों के बाड़े से लेकर खानपान तक में परिवर्तन किया गया। इसका जायजा लिया हमारे सम्वाल दा रिश्वप पांठे ने। देश में जहां एक तरफ लोग कोरोना से परिशान है तो वहीं अब देश में लगातार उत्तर भारत में बढ़ती वी गर्मी है उससे भी खासा परिशानी का सामना करना पल रहा है। तो बात करी जाया है जानवरों की जानवरों को भी खासा लिए गर्मी से कुछ लगातार मौसम जो गरम हो रहा है इसके साथ लू त्यादी से बचाने के लिए जो व्यवस्थाएं करी जा रही है उसको ध्यान में रखते हुए कूलर स्प्रिंकल सित्यादी की विवस्था यहां पर करी गई है और इस पे अगर ज़्यादा जानकारी ली जाए तो हमारे साथ परिष्ट वन्य जीव चिकितसक अर्विन माथुर सावें सर किस तरह की विवस्थाएं करी जारी कि गर्मी लगातार बढ़ रही है इनसान पर रशान है तो जानवरों क्या हाल होगा पिछले कुछ दिनों से जैपुर में काफी गर्मी पड़ रही है इसलिके करान हमने हमारे जो वन्य जीव हैं उनके लिए बचाओ के लिए विशेश इंतिजाम किये गए हैं जो हमारे पिंजरे हैं उसमें सुबह और शाम को पानी का छिड़काओ किया जाता है इसके अतरि पाक है और जो सामबर है उनको रूटीन डाइट के साथ तर्बूच दिया जा रहा है जिसे रिच ओफ वाटर कंटेंट होता है उसके अतरिकते जो हमारे बर्ड्स हैं जिसमें ऑस्टिच है जो अलग जो जो फीजन्ट हैं जो डिफरेंट बर्ड्स हैं उसमें उनको जो पानी जो पीने का पानी है उसमें हम रोटेक्शन से एलेक्रोल और गुलुकोस डालते रहते हैं ताकि उनमें किसी तरह सी डियाडिक्शन ने रहे साथ-साथ उनका जब हेल्थ एविलिशन करते हैं तो उसमें अवश्रत अनुसर उन सभी वन्य जियों को वाइटामीन् पी समय समय पर दिया जाते हैं अगर करी जाए कोरोना की तो को लेकर केंद्र सरकार ने पहले गाइडलाइन जारी कर दी थी उसके बात से क्या कुछ प्रवस्था हैं जहपुर जूमें करी जा रही हैं इसके बारे में थोड़ी जनका को देखते हुए हमारे विशिश सब देखते हैं जित्ते हैं अंग से करते है ताकि किसी थरकार के कोई संक्रमच्कर Lun gets ऑन में वनको परवरतन की रहे हैं है मैंड कैमर करशन को सब कर दी रखतर पांडे इवेंट्वि नेयुज जैपुर फिल्हाल के लिए इस बुलेचिन में बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देशा है